अस्सलामुअलैकुम। इस वीडियो में मैं Iftar Special Chicken Rolls की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। एक कप चिकन से आप ढेर सारे Chicken Rolls बना के तैयार कर सकते हैं और अच्छी बात यह है कि आप इसे एक महीने तक फ्रीज़ करके रख सकते हैं पूरे Ramzan के लिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने पैन में टू टेबल स्पून Oil गरम कर लिया। इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज, इसे अच्छे से फ्राई करके Ginger garlic paste ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से भून लेंगे। अब ऐड करेंगे दो बिल्कुल बारीक कटी हुई गाजर और एक Capsicum. इन vegetables को आपने बिल्कुल बारीक चॉप करना है और इसे हल्का सा भूनने के बाद में एक cup boiled and shred chicken add करेंगे। तो चिकन को नमक डाल के थोड़ा सा बॉईल कर लीजिए और उसके बाद में ठंडा होने के बाद में इस तरह से श्रेड कर दीजिए और वो ऐड कर देंगे। ये एक कप है यानी 250 ग्राम। अब हम इसमें ऐड करेंगे Chicken cube एक, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। नमक ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से। One teaspoon black pepper powder add करेंगे और one teaspoon red chilli flakes. अगर आपके पास में Red chilli flakes नहीं है तो Red chilli powder ऐड कर सकते हैं, लेकिन इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। सारे मसालों को पहले हम अच्छे से मिला देंगे। अब ऐड करेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च एक टीस्पून और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब ऐड करेंगे एक कप ही बॉइल्ड आलू, जिसे मैंने अच्छे से बॉईल करके अच्छे से मैश कर दिया है। अब इसे सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके Garlic powder ऐड करेंगे वन tsp. वन tsp ही इसमें हम पिज़्ज़ा सीजनिंग ऐड करेंगे। ये ऐड करने से बहुत ही अच्छा टेस्टी बनेंगे Chicken Rolls. अब हम सब मसालों को मिक्स करके इसे बिल्कुल ठंडा करेंगे। ठंडा होने के बाद में हम इसमें ऐड करेंगे one fourth cup bread crumbs. Bread crumbs की क्वांटिटी आपके मॉइस्चर जो मिक्सचर है उसके मॉइस्चर के हिसाब से ऐड करनी है। इस इतना ही ऐड करना है कि ये इस तरह से आप इसको शेप देने की कोशिश करें तो ये अच्छे से शेप में आ जाए। तो मुझे वन फोर्थ कप ही लगे Bread Crumbs, आपको जितने लगे उतने ऐड कर दीजिए। अब हमने रोल्स बना लेने हैं इस तरह से। अब सारे रोल्स इसी तरह से बना के हम तैयार करके रख लेंगे। जैसे ही सारे रोल्स बन जाए इसे आप थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दीजिए। फ्रीज़र में नहीं, फ्रिज में रखिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो आधे घंटे के बाद में हम Maida ले लेंगे और इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी और एक गाढ़ी सी स्लरी बना लेंगे ताकि हमें इसको चिकन रोल्स पे कोटिंग करने के लिए काम आ जाए। अब इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड करेंगे। अब जो हमने Chicken Rolls बना के रखे हैं इसे अच्छे से Maida के स्लरी में डिप कर लेंगे और उसके बाद में ब्रेड क्रम्ब से अच्छे से हम इसको कोट कर लेंगे। तो इसी तरह से हम सारे रोल्स को तैयार कर लेंगे। ये देखिए, अब इसी तरह से सारे Chicken Rolls को हम तैयार करेंगे। आप चाहें तो इसी स्टेज पे इन्हें फ्रीज़ करके रख सकती हैं और अब जब आपको इफ्तार के लिए इसे तलना हो तो 10 मिनट के लिए इसे आप बाहर निकाल के रखिए और फिर फ्राई करिए लो मीडियम फ्लेम पर। नहीं तो अगर आप हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो बाहर से फ्राई हो जाएंगे, अंदर से कच्चे रहेंगे फ्रीज़ हुए। थोड़े मैं आपको यहाँ पे फ्राई करके भी दिखा रही हूँ। तो Oil गरम करेंगे और मीडियम फ्लेम पर ही हमने इनको फ्राई करना है क्योंकि सारी चीज़ें पकी हुई है तो ये बहुत जल्दी अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। और जैसे ही ये गोल्डन हो जाए तो आप इनको निकाल लीजिए। तो मैंने जैसे कहा फ्रीज से, फ्रीज़र से जब आप इनको निकाल के इफ्तार के लिए फ्राई करेंगे तो बिल्कुल लो मीडियम पे फ्राई कीजिए। अगर आप हाई फ्लेम पर करेंगे तो ये एक तो बहुत जल्दी टेम्परेचर चेंज होने की वजह से पानी छोड़ देंगे और फ्राई करने के लिए बहुत मुश्किल होगी, तो लो फ्लेम पर इसको आप फ्राई कर सकते हैं। सारे रोल्स मैंने फ्राई कर लिए हैं। ये देखिए कितने अच्छे मज़ेदार रोल्स बनकर तैयार हुए हैं। बाहर से क्रिस्पी हैं, अंदर से जूसी हैं। तो टेस्टी चिकन रोल की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको iftar recipes पसंद आएगी, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching.